Hello everyone, welcome to ixambee. Students, my name is Anshul Malik और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि Delhi Skill and Entrepreneurship University ने अनाउंस की है 51 vacancies for Group B and Group C post. तो आज इस वीडियो में मैं इस नोटिफिकेशन रिगार्डिंग आपको सारी डिटेल्स दूंगा कि कौन-कौन सी पोस्ट अनाउंस हुई है, इनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, eligibility क्या है और किस तरीके से आप इस पोस्ट के लिए तैयार कर सकते हो। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, अगर ऑफिशियल वैकेंसी नोटिस की बात की जाए तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जूनियर असिस्टेंट या फिर ऑफिस असिस्टेंट में 42 vacancies, which is a very good opportunity. Senior assistant में 3 vacancies, प्रोग्राम ऑफिसर में 4 vacancies, ऑफिस सुपरिटेंडेंट में 2 vacancies रिलीज हुई है। इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन द्वारा ही फॉर्म फिलअप किए जाएंगे और एक्सेप्ट किए जाएंगे। अगर आप किसी और मोड से अपने एप्लीकेशन को फिलअप करने की कोशिश करेंगे तो वो मान्य नहीं होगा। और डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो 5 दिसंबर से डेट ओपन हो चुकी है और इसका जो रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख है वो 20 दिसंबर 2021 है, यानी आपको सिर्फ 15 दिन का टाइम दिया गया है। तो जल्दी से जाके आप रजिस्टर कर लीजिए। और तैयारी रिलेटेड अगर आपके कुछ भी डाउट्स हैं तो फ्री वेबिनार के लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा कि किस तरीके से आप इस जॉब को टारगेट कर सकते हो। तो अब मैं आपको post by post education qualification, क्या एक्सपीरियंस चाहिए उस जॉब के लिए, उनका पे स्केल और एज लिमिट के बारे में थोड़ी सी जानकारी देना चाहूँगा। अगर हम जूनियर असिस्टेंट या फिर ऑफिस असिस्टेंट की बात करें तो यहाँ पर 42 vacancies रिलीज हुई है। अगर इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपको 12वीं पास होना मैंडेटरी है या फिर इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आप लोगों के पास। और आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 30 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश और 25 वर्ड्स पर मिनट इन हिंदी होनी चाहिए। तो ये कुछ रिक्वायरमेंट है इस जॉब की। एक्सपीरियंस यहाँ पर निल है, यानी अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आपको पे स्केल मेंशन है कि 19,900 आपकी बेसिक सैलरी जो लेवल 2 में लाई करती है वहाँ से आपका पे स्केल शुरू होगा। एज लिमिट 35 इयर्स है। नॉर्मली हम देखते हैं कि ऐसी jobs में जो एज होती है वो 30 इयर्स के आसपास होती है, पर यहाँ पर 5 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है और इस जॉब का जो प्रोबेशन पीरियड है वो दो साल है। तो 42 vacancies अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगर आप इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो तो you must fill this particular application form. साथ ही साथ अगर मैं सीनियर असिस्टेंट की बात करूं तो यहाँ पर टोटल थ्री vacancies रिलीज हुई हैं। यहाँ पर आपसे बैचलर डिग्री मांगी गई है विद मिनिमम 55% मार्क। साथ ही साथ जो टाइपिंग स्पीड है जो रिक्वायर्ड है वो भी उन्होंने मेंशन कर दी है, 30 word per minute in English और 25 word per minute in Hindi. तो यहाँ पर जो एक्सपीरियंस की मांग है तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि एट इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए in the pay scale of level two. तो यहाँ पर आपसे आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और जो आपका पे स्केल है वो लेवल फोर में होगा, जो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक आपका पे स्केल है। तो एज लिमिट यहाँ पर 40 साल की है और प्रोबेशन पीरियड यहाँ पर भी दो साल का है। इसी तरीके से अगर मैं प्रोग्राम ऑफिसर की बात करूँ तो टोटल चार vacancies रिलीज हुई हैं। यहाँ पर बैचलर डिग्री आपसे मांगी गई है with not less than 50% mark. Desirable जो क्वालिफिकेशन है वो डिप्लोमा इन कॉपरेशन आपसे मांगा गया है। साथ ही साथ अगर हम पे स्केल की बात करें तो इसका पे स्केल डिसेंट है, लेवल सेवन में आपको कंसिडर किया जाएगा और आपका जो बेसिक पे होगा वो 44,900 से स्टार्ट होगा। एज लिमिट यहाँ पर भी 40 इयर्स एंड प्रोबेशन दो साल का। उसी तरीके से ऑफिस सुपरिटेंडेंट की बात की जाए तो यहाँ पर टोटल दो vacancies रिलीज हुई है। यहाँ पर bachelor degree with minimum 55% marks आपसे मांगे गए हैं। डिज़ायरेबल जो नॉलेज है वो कंप्यूटर में या फिर बेसिक ऑफिस सॉफ्टवेयर टूल्स के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, जैसे विंडोज़, एक्सेल एंड फोटोशॉप। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी दो साल की होनी चाहिए इन द लेवल सेवन. और पे स्केल यहाँ पर बहुत हैंडसम है, आप लेवल एट में कंसिडर किए जाएंगे। आपकी जो बेसिक स्टार्ट होगी वो सैंतालीस हज़ार छः सौ से स्टार्ट होने वाली है। यहाँ पर भी एज लिमिट 40 इयर्स और प्रोबेशन पीरियड दो साल का है। स्टूडेंट्स, अगर हम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है। यहाँ पर आपसे टोटल तीन घंटे का एग्जाम आपसे लिया जाएगा विच कैरीज ऑफ 180 मार्क्स। तो पार्ट वन आपका एमसीक्यूज बेस्ड टेस्ट है, जहां पर 100 मार्क्स का टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा, जहां पर आपसे जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के एमसीक्यू, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के एमसीक्यू, जनरल अवेयरनेस आपकी चेक की जाएगी with special emphasis on history, culture, demography, geography, economy of Delhi and administrative setup. साथ ही साथ आपसे इंग्लिश लैंग्वेज के भी एमसीक्यूज पूछे जाएंगे। अगर मैं डिस्क्रिप्टिव पार्ट की बात करूं तो ये 80 मार्क्स का पार्ट है, जहां पर आपको इंग्लिश में एसे लिखना होगा जो 60 मार्क्स का है, और लेटर राइटिंग की बात करें तो वो 20 मार्क्स की है। तो आपका जो एमसीक्यू एग्जामिनेशन है वो 100 मार्क्स का और डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है वो 80 मार्क्स का होने वाला है। उसी तरीके से अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर पार्ट वन और पार्ट टू हैं। अगर आप जूनियर असिस्टेंट या फिर ऑफिस असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ पार्ट वन देना पड़ेगा और साथ साथ आपको स्किल टेस्ट यानी टाइपिंग टेस्ट का भी एग्ज़ाम देना पड़ेगा। बाकी सभी पोस्ट में, चाहे वो सीनियर असिस्टेंट हो, प्रोग्राम ऑफिसर हो या ऑफिस सुपरिटेंडेंट हो, यहाँ पर आपसे दोनों पार्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। और स्किल टेस्ट भी इन्होंने मेंशन कर दिया है कि किस किस पोस्ट में स्किल टेस्ट है और किस पोस्ट में नहीं। आई होप आपको ये अपॉर्चुनिटी पसंद आई होगी and if you are interested for this particular opportunity तो जो आपको Google form link description box में दिया है उसमें आप रजिस्टर कर सकते हैं। मैं आपको one to one complete guidance दूंगा कि किस तरीके से आप इस जॉब को टारगेट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा and thanks for watching ixambee.